सभी आदमी का किस्मत साथ नहीं देता है। क्या आप अपना किस्मत बदलना चाहते हैं और कैसे बदल सकते हैं? आज हम तीन उपाय बताएंगे और सिर्फ तीन उपाय आपको करना है, ज्यादा कुछ नहीं करना है, सिर्फ तीन उपाय बताएंगे अगर आपका किस्मत आपको साथ नहीं दे रहा है तो। देखिए, सबसे पहले हम इसके, इसको बताने से पहले हम एक चीज बता देते हैं कि हम जो पिछले जन्म में जो भी हमसे गलती होता है उसका फल हमें इस जन्म में मिलता है। जो हम मेहनत करते हैं उसके बाद भी हमको उसका फल नहीं मिल पाता है। तो इसका कारण क्या है और इसे हम किस कैसे सही कर सकते हैं? देखिए, शास्त्रों में ये चीज़ बताया गया कि सबसे पहले पूजा पाठ जो करना होता है, पूजा पाठ हम इसलिए नहीं करते कि भगवान हमको अरबपति बना देंगे, करोड़पति बना देंगे, ऐसा नहीं है। भगवान आपको सकारात्मक एनर्जी यानी कि पॉजिटिव एनर्जी देंगे, जिससे आपको काम करने में मन रहेगा और जब आपका विचार सकारात्मक होगा तो आप काम भी सकारात्मक करेंगे। आपके पास में निगेटिव एनर्जी नहीं रहेगा, आपका मन नकारात्मक नहीं रहेगा, जिससे आप अच्छा काम कर सकते हैं। अब तीन चीज की जो बातें किए थे, सबसे पहले आप अपने घर में जो है मछली पालें। मछली एक्वेरियम आता है, उसको आप रख सकते हैं। अब देखिए कि उसमें जब भी आपके पास साथ कुछ बुरा होने वाला होगा वो मछली मर जाएगी। कुछ भी बुरा होने वाला होगा वो मछली मर जाएगी। ये चीज आप ध्यान में रखें। एक साथ सब मछली भी मर सकती है। एक साथ सब मछली मरना थोड़ा सा निगेटिव होता है। क्यों होता है? क्योंकि उसके कुछ कर्म ऐसे जो उसके साथ में आ, मतलब कि घटेगा, वो उस चीज को रोकता है। तो उस वक्त थोड़ा सा उस पर हम अलग वीडियो बना के देंगे, बट उस वक्त थोड़ी सी सावधानी, सब मछली मरने के बाद थोड़ी सी जो कुछ होता है बृहस्पति की पूजा करना, तो ये चीज हम आपको बताएंगे अलग वीडियो में। बट आप, हम इस वीडियो में भाग्य की बातें कर रहे हैं, तो इसमें सिर्फ आपको मछली पालना है और उसमें गोल्डन कलर का जो मछली है आपको रखना है और उसमें एक काली मछली जरूर रखिए। ये आपके दुर्भाग्य को, क्योंकि वो किस्मत जो गोल्डन मछली है वो आपकी किस्मत को साथ देने के लिए आएगी और दुर्भाग्य को रोकने के लिए वो काली मछली आपके लिए बहुत अच्छा काम करेगा। हाल में ही हमारे साथ में ऐसी घटना हुई थी, हमारे घर में नहीं, मतलब हमारे एक आउट ऑफ कंट्री के क्लाइंट्स थे जिनके घर में एक साथ सब मछली मरा था। तो हमने उस पर रिसर्च भी किया, तो वहां पे हमें ये चीज पता चला कि इसके पास में कुछ घटनाएं और ये घटना जो आने वाला था इसकी बा, बातें अभी नहीं थी, वो घटना आती एक साल सवा साल के बाद, लेकिन वो उसके पहले ही वो मर गया। वो बहुत अच्छा हुआ, लेकिन एक साथ सब मर गया ये लेके थोड़ी सी हमको प्रॉब्लम थी, नहीं तो एक दो मरता तो हमें कोई उतना टेंशन नहीं होता। लेकिन हमने उनको सॉल्यूशन दिया, वो सॉल्यूशन अपना कर लिए। तो इस चीज पे, और दूसरा चीज जो है, आप दान कीजिए। दान करना बहुत इंपॉर्टेंट है। दान से क्या होता है, दान करने से आदमी में एक अलग तरह की पॉजिटिव एनर्जी आती है।
दान, किसी को दान करने से जब आप किसी को देते हैं, नीडी है, किसी को अगर मोबाइल की जरूरत है सपोज कीजिए, या किसी को किसी पर किताब की जरूरत है, या किसी को कलम की जरूरत है, अगर आप उसे देते हैं तो वो खुश होगा, उसका एक तो जरूरत पूरा हो जाएगा, जरूरत पूरा होगा कि वो पढ़ेगा लिखेगा, फिर अब आगे चल के वो कुछ भी कर सकता है, तो उससे आपके पास में पॉजिटिव एनर्जी आएगी। सेकेंड थिंग, जो वो आशीर्वाद देगा, उसकी जो दुआ होगी वो बहुत काम करेगा। जहां पे दवा काम नहीं करता है वहां पे दुआ काम करता है, ये चीज आप याद रखिएगा। तीसरा है, ये थोड़ी गजीब की आ, मतलब कि ये प्रोसेस है, इसमें आपको करना कुछ नहीं होता है, इसमें आपको ये जल्दी मिलेगा नहीं। ऐसा खरगोश पालिए, ऐसा खरगोश जो एक पैर वाला खरगोश, अगर ये नहीं भी मिलता है ना, देखिए आप लोग कहते हो चार पैर वाला खरगोश, एक पैर खरगोश का ना हो, या तो टूटा हो या कुछ भी हो, तीन पैर वाले खरगोश अगर आप रखते हैं तो इससे भी फायदा मिलता है। नहीं तो आप खरगोश का जो फोटो होता है या खरगोश चिमनी मिट्टी का मिलता है, ये भी लाके आप अपने घर में लगा सकते हैं। तो इसमें क्या है कि जो आपका भाग्य खुल नहीं रहा है, भाग्य आपका साथ नहीं दे रहा है, वो भी आपको साथ देना शुरू कर देगा। हम मिलते हैं आपसे एक नए वीडियो के साथ में। अगर आपके पास में कोई भी सवाल है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।
दोस्तों, अगर आप numerology सीखना चाहते हैं, अगर आप Palmistry सीखना चाहते हैं, यदि आप कुंडली सीखना चाहते हैं, यदि आप वास्तु सीखना चाहते हैं।